Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. मैं राजीव चोपड़ा हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। सो my dear students, जैसा कि आप जानते हैं हाइड्रोकार्बन चैप्टर की एक लॉन्ग सीरीज हम अब तक आ, ला चुके हैं। लेक्चर 4 तक हम प्रोसीड कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं लेक्चर नंबर 5। इससे प्रीवियस लेक्चर में आपको पढ़ाया गया था कि कैसे अल्कीन्स की प्रिपरेशन होती है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं अल्कीन्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज की ओर। उम्मीद करते हैं जो भी स्टूडेंट्स आज इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर उन लोगों ने हाइड्रोकार्बन्स के प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे, वो लोग हमारे, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाएंगे और वहां से लेक्चर 1 2 3 4 को प्रॉपरली स्टडी करेंगे। प्रॉपर रिटन नोट्स आप बनाएं, सीक्वेंस फॉलो हो रही है, एक के बाद एक चीज़ें कनेक्ट कर रहे हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। ये वीडियोस काफ़ी बेनिफिशियल हो रही है काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए, ऐसा फीडबैक हमें आ रहा है रेगुलर बेसिस पर। और भी चैप्टर्स की स्पेसिफिक डिमांड्स आ रही हैं, आप लोगों के भी कोई ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक या चैप्टर की डिमांड आए तो कमेंट ऑप्शन में अपना रिव्यू जरूर देंगे, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कीन्स क्या है? सबसे पहली बात कि टिल the number of 3, यानी मैंने बोला इथीन हो या प्रोपीन हो, क्योंकि मिथीन तो पॉसिबल नहीं है, मिथीन नाम का तो कोई कंपाउंड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके जनरल फॉर्मूला के कॉरेस्पॉन्डिंग हम स्टडी करते हैं। तो जब तक कार्बन नंबर 3 है, 2 और 3, तो तो गैसेस है। उसके बाद 4 से लेकर 14 नंबर तक लिक्विड्स। उसके बाद अगर हम बात करें 15, 16, 17, 18, व्हाटएवर, ये जो भी अल्कीन्स होंगे वो कैसे बिहेव करेंगे, सॉलिड्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टी हुई। छोटी मोटी बात है। इनसॉल्युबल इन वाटर, हर बात का रीजन चाहिए कि मैंने अगर कहीं बोला ethene C H two double bond C H two, ये वाटर में इनसॉल्युबल क्यों है? क्योंकि वाटर तो पोलर है, क्योंकि सॉल्युबिलिटी के पीछे एक बेसिक फंडा that is called like dissolves like. जब भी एक कंपोनेंट दूसरे में सॉल्युबल होता है तो उसका नेचर मैच करना चाहिए, राइट। यहां पंगा क्या है कि वाटर तो पोलर नेचर का है, लेकिन जो इथीन है that is non polar in nature, that's why it is insoluble in water, but it is soluble in non polar solvent. Non polar solvent जैसे फर्दर इथीन ही लगाओ, butene, butane, whatever, non polar solvent जिन पर चार्ज ना हो, जो पोलर ना हो, राइट, जहां पर सेम एलिमेंट्स की प्रेजेंस होगी हम उसे कह सकते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट, तो उनमें ये सॉल्युबल है। दो प्रॉपर्टीज उम्मीद करते हैं समझ में आई। फॉर्मूला से ही समझ में आया था कि यस वाटर में क्यों नहीं ये सॉल्युबल, क्योंकि जब हमने देखा सी टू एच फोर तो ये क्या पोलर नेचर शो करेगा, खुद सोचो। नहीं, ये पोलर नहीं है क्योंकि आयनिक ही नहीं है, ये तो कोवलेंट है। कोवलेंट सॉलिड क्या होते हैं? जहां पर कार्बन कंटेनिंग स्पीशीज है। तो जी ये हो गया आपका नॉन पोलर। ये कलरलेस है, ये ऑर्डरलेस है, सिर्फ इथीन को छोड़कर। इथीन के पास फेंट स्वीट स्मेल रहती है, बाकी सब एल्कीन जो है वो कैसे होंगे, वो पूरी तरह कलरलेस ऑर्डरलेस है। फोर्थ फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है कि जो एल्कीन्स हैं उनका बॉइलिंग पॉइंट देखो, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जैसे फिलहाल हमने बोला एल्कीन्स, एल्कीन जो है इनका बॉइलिंग पॉइंट, बीपीटी लिखा, boiling point of alkene is directly proportional to what, molecular masses. यानी इसी के कॉरस्पॉन्डिंग देखा जाए तो इथीन हो, प्रोपीन है, ब्यूटीन है, या दूर की बात करें 5 6 7 व्हाटएवर कितने भी कार्बन है, जैसे मैंने बोला pentene, ethene, propene, butene, pentene. Formula देखें, C two H four, C three H six, C four H eight, C five H ten. तो जो भी नंबर ऑफ कार्बन एटम है सबका एग्जैक्टली डबल कर दो, 2 का डबल 4, 3 का डबल 6, 4 का डबल 8, 5 का डबल 10। तो ये होगा जी आपका एल्कीन। और इसमें हम देख रहे हैं कि मॉलिक्यूलर मास इंक्रीज हुए जा रहा है, तो डेफिनेटली यहां से बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, लगातार इंक्रीज करेगा। बिल्कुल सेम कहानी है जैसे हमने एल्केन्स में पढ़ा था। मैंने बताया था कि लेक्चर 1 2 3 को थोड़ा ध्यान से देखो कि फर्दर लेक्चर्स में ये चीजें यूज होंगी तो आपको डिफिकल्टी बिल्कुल नहीं होगी। इसी तरह हमने पहले भी स्टडी किया कि जब जब क्या होगा, कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर मास सेम है, फॉर्मूला सेम तो मॉलिक्यूलर मास सेम, तो क्या होगा, तब बोलेंगे जी on branching, on branching boiling point decreases. अगर ब्रांचिंग होगी तो बॉइलिंग पॉइंट डेफिनेटली डिक्रीज होगा, राइट। मैंने बोला ब्रांचिंग होने से होता क्या है, on branching boiling point decreases due to decrease in, due to decrease in surface area, due to decrease in van der Waals forces, van der Waals forces यहां कम होंगी, सरफेस एरिया डिक्रीज करेगा, तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, डिक्रीज। तो ब्रांचिंग होने पर बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होगा, फॉर्मूला सेम होना चाहिए, ये बेसिक कंडीशन है। चलिए फिजिकल प्रॉपर्टी तो कोई बहुत लंबी चौड़ी बात नहीं है, ठीक है, ये तो ईजीएस्ट पार्ट था। मेन कहानी अब स्टार्ट होती है एल्कीन्स की, that is called chemical properties, okay, which is your very very important part, chemical properties of alkenes. लो जी, इसमें हम स्टडी करते हैं सबसे पहले कॉन्सेप्ट की, जिसे हम नाम देते हैं Markovnikov's rule. Markovnikov's rule represent करता है किसको, एडिशन ऑफ एच बी आर को, addition of H B R into alkene. Yes, this is a chemical property of alkene that we are going to add HBr, hydrogen bromide or hydrogen halide, into the alkenes. Let's take an example.
of propene, C S three carbon C H double bond C H two, this is called propene. Addition of H B R, okay, हमें एच बी आर को ऐड करना है। पहले मैं इसका शॉर्टकट बता रहा हूं, फिर बताऊंगा इसका मैकेनिज्म। नो डाउट इलेवेंथ में अभी स्टार्ट हो रहा है, हाइड्रोकार्बन में फर्स्ट टाइम बच्चे इसको मार्कोनी एंटी मार्कोनी को डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन जब इलेवेंथ में शुरुआत हुई, ट्वेल्थ में चार चैप्टर्स हैं, ऑलमोस्ट हर एक केस में कहीं ना कहीं तुम्हें इन रिएक्शन का रोल दिखाई देता है। कॉम्पिटेटिव क्वेश्चंस में मार्कोनी और एंटी मार्कोनी के बिना तो आज तक एग्जाम नहीं बना, तो ध्यान दो, इसका मैकेनिज्म, इसकी पूरी डिटेल ए टू जेड तरीके से आपको आना चाहिए, ठीक है। तो अब हमें हाइड्रोजन ब्रोमाइड का एडिशन करना है, ब्रोमो ऐड होगा, राइट पर जाए या लेफ्ट पे जाए, वन टू थ्री लेस वाली साइड पर, तो यहां से आ जाएगा C S three C H फिर सी एच टू। कम वाली साइड पर क्या ब्रोमाइड, क्योंकि हेलाइड पार्ट जाएगा कम वाली साइड पर, बोले तो एटलेस, लॉजिक बना दिया एट लेस, एट लेस मतलब डबल बॉन्ड के आसपास जहां नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम है वहां हेलाइड पार्ट लिंक होगा और बची हुई साइड पर एच। तो ये होगा जी क्या, प्रोपीन, और प्रोपीन के लिए one two three, it becomes two bromo propane. लो जी, तो प्रोपीन से स्टार्ट होकर टू ब्रोमो प्रोपेन तक हमने एडिशन कर दिया। लेकिन अब यहां कहानी ये बनती है कि ब्रोमो जो है वो लेस वाली साइड पर ही क्यों जाएगा, हर बात का रीजन है केमिस्ट्री में, कॉन्सेप्ट की प्रॉपर डिटेल अगर चाहिए तो मैकेनिज्म तो करना ही पड़ेगा। मैकेनिज्म बहुत जरूरी चीज है, आपको समझ में आएगा कि एट लेस ही क्यों। उम्मीद करते हैं चीजें एकदम क्लियर है। साथ साथ बच्चे इसका रिटन प्रैक्टिस भी जरूर करेंगे, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी इसी पर बेस्ड बताऊंगा। आगे बात आई इसके मैकेनिज्म की, डिटेल की बात करते हैं। स्टेप नंबर वन की बात करते हैं। This is called chain initiation step, यानी शुरुआत कैसे होगी। सबसे पहले आया C S three C H, मैंने वही प्रोपीन का ही एग्जांपल दिया है। सबसे पहले क्या है, एच पॉजिटिव, प्रोटॉन है, प्रोटॉन का एडिशन है जिसे हम कह सकते हैं प्रोटोनेशन। अटैक किया पाई सिस्टम ने, सिग्मा ये पाई, पाई जो है वो प्रोटॉन को अप्रोच करेगा क्योंकि ये तो इलेक्ट्रोफाइल है। हाँ जी, आ रही बात समझ में, ये है इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज जिस पर पॉजिटिव चार्ज है। Electrophile is proton, electron acceptor है, इसलिए पाई से अटैक होगा प्रोटॉन पर। प्रोटॉन को अप्रोच करेंगे वन टू और थ्री, तो वन टू डबल बॉन्ड के आसपास दोनों पॉसिबिलिटीज है। अगर हमने देखा डबल बॉन्ड हो गया सिंगल सी एच टू, अब तक ठीक है। प्रोटॉन का एडिशन हमने कंसिडर कर लिया कि हो सकता है नंबर फर्स्ट पर कार्बन नंबर वन पर आकर लिंक हुआ तो बैक साइड क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। इसी तरह अगर हमने देखा प्रोटॉन लिंक हो रहा है सी एच टू पर, तो डबल बॉन्ड क्या हो गया, सिंगल, और फिर आ गया पॉजिटिव चार्ज। मतलब कहने का कि प्रोटॉन की एडिशन की पॉसिबिलिटी दो है, either on carbon number first और at the carbon number second. तो अगर वन पर ऐड हुआ तो टू पर पॉजिटिव चार्ज, अगर टू पर ऐड हुआ तो वन पर पॉजिटिव चार्ज। तो इससे हमें समझ में आया ये तो बन गया आपका क्या, carbocation. This is called secondary carbocation. और ये क्या है, this is called primary carbocation. ये प्राइमरी, ये सेकेंडरी। ज्यादा स्टेबल क्या है, secondary is more stable than primary carbocation. ऐसा क्या वजह है, क्या रीजन है कि सेकेंडरी कार्बोकैटायन प्राइमरी से ज्यादा स्टेबल है? देखो जी, दोनों तरफ से आ रहा है मिथाइल, मतलब इसमें ना इन्वॉल्वमेंट है आपके प्लस आई इफेक्ट की। प्लस आई इफेक्ट होता है इंडक्टिव इफेक्ट, जब दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन डोनेट किए जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन पास किए जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन आने से क्या होगा, इसको स्टेबलाइज करेगा। Carbocation is what, whenever your carbon atom has positive charge, that means it has deficiency of electron, and due to the electron increasing case, that is plus I case, plus I effect, दोनों साइड से मिथाइल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएंगे, इससे कार्बोकैटायन स्टेबल हो जाएगा। तो समझ में आया कि स्टेप नंबर टू में प्रोसीड क्या होगा तुम्हारा, बताओ, प्राइमरी कार्बोकैटायन के secondary carbocation. Now step number two, this is called chain propagation step. Chain propagation, C H three, C H three positive. अब ब्रोमाइड बी आर नेगेटिव, ये अटैक करेगा कहां, उस कार्बन पर जिस पर पॉजिटिव चार्ज है। सी एच थ्री, सी एच, फिर है सी एच थ्री, तो ब्रोमो ऐड हो गया। समझ में आ गया ना? सेकेंडरी को प्रेफर किया। एक्चुअल में जो हमने शॉर्टकट यूज किया था that was what, at less. At less समझे, लेस वाली साइड पर इस वजह से ऐड हो रहा है, ब्रोमाइड अटैक कर रहा है, क्योंकि ये कार्बोकैटायनिक सेंटर है which is more stable as compare to primary one. तो पॉसिबिलिटीज दोनों थी, बट मोर स्टेबल क्या है, secondary. That's why halide part will attack over the carbon with less number of hydrogen atom. तो इस तरीके से देखो तुम्हारा प्रोडक्ट बन जाता है। तो step number three, finally your final step is chain termination step, जिसमें हम प्रोडक्ट लिख देंगे इस तरीके से। इसको बोलते हैं चेन टर्मिनेशन स्टेप। तो जी अब उम्मीद करते हैं कि बच्चों को इसकी वर्डिंग बढ़िया से समझ में आ जाएगी। क्या, according to Markovnikov's rule, halide part will attack over the carbon with lesser number of hydrogen atom along the multiple bonding. Double bond के आसपास हैलाइड पार्ट कहां जा रहा है, उस कार्बन पर जहां नंबर ऑफ हाइड्रोजन लेस है। That is called Markovnikov's rule. इसी को हम एडिशन ऑफ एचबीआर भी बोलते हैं। सबसे खास बात, इसमें कहीं कोई परऑक्साइड नहीं प्रेजेंट। परऑक्साइड मतलब एच टू ओ टू या N A two O two, peroxide नाम का कोई केमिकल स्पीशीज यहाँ प्रेजेंट ही नहीं है। देख रहे हो, सिर्फ एचबीआर का सिंपली रोल है। ये होगा जी आपका मार्कोनी। मार्कोनी एडिशन क्या होता है, एक बात, addition of HBr into alkene, दूसरी बात यानी केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ एल्कीन हमने स्टडी कर लिया। तीसरी बात, इसमें परऑक्साइड की एब्सेंस रहेगी पूरी तरह। लिखा हो यहां पर एब्सेंस ऑफ परऑक्साइड, तो भी ठीक है, नहीं लिखा अंडरस्टूड है, नहीं प्रेजेंट मतलब गायब है, मतलब एब्सेंट है, राइट। चलिए ये तो समझ में आया कि कैसे केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ एल्कीन को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिसमें हमने एचबीआर को एडिशन करके दिखाया डेफिनेशन के साथ साथ। अब एडिशन क्वेश्चन की हम बात करते हैं। जैसे हमें इसी पर क्वेश्चन दिया गया, कहा जा रहा है complete the following reaction, complete the following reaction. अब मैं इसमें देखो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन नहीं देने वाला हूं, अब मैं इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करूंगा, राइट। सबसे पहले मैंने यहां लिखा अल्कोहलिक केओएच, जो हम प्रीवियसली पढ़ चुके हैं, राइट। एल्कीन की प्रेपरेशन हमने पढ़ी है अल्कोहलिक केओएच का यूज करके, और उसके बाद कहा गया एचबीआर को ऐड करो बी पार्ट के साथ, और यहां लिखा गया है एब्सेंस ऑफ परऑक्साइड। तो जी क्या करना है, सबसे पहले यहां लिखा गया अल्कोहलिक केओएच। अब बच्चों बोले सर ये क्या बीटा एलिमिनेशन है? अरे ये तो सेटजेफ रूल है, क्योंकि ब्रोमो मिड में प्रेजेंट है अल्फा और ये बीटा। अल्कोहलिक केओएच दिया, इसका मतलब कंफर्म है लॉस तो होना है, इसको बोलेंगे डी हाइड्रो हेलोजिनेशन। हाँ जी समझ में आ रहा है, loss of hydrogen as well as halogen. Hydrogen का भी लॉस होगा और हेलोजन का भी लॉस होगा। राइट साइड से या लेफ्ट साइड से बात एक ही दिख रही है ना, समझो एक तरफ से एच एक तरफ से ब्रोमो गया तो तुम्हारे एक ही जगह क्या आ जाएगा, C S three C H single bond, C S three की बजाय सी एच टू, एक तरफ से ब्रोमो गया और एक तरफ से एच, समझा? दोनों तरफ से एक एक इलेक्ट्रॉन जैसे ही शेयर होगा, यहां से गया ब्रोमो लेफ्ट से, हाइड्रोजन राइट से, तो दोनों तरफ शेयरिंग करते ही क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड। एल्कीन तो बन गया। इतना पार्ट तो हमने प्रिपरेशन में भी सीख लिया था, नहीं मालूम तो अब क्लियर करो कि बीटा एलिमिनेशन हुआ, के प्लस और B R negative, removal of K B R, और बीटा वाली साइड से, क्योंकि दोनों साइड सेम ही बात थी, अदरवाइज कहानी बदलती है। अभी के लिए एच और O H, removal of water, क्या आ गया, सिंगल बॉन्ड हो गया डबल। डबल कैसे हो मालूम चला, एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों साइड से शेयर हो रहा है। प्रोपीन डन। अब जाके हम करेंगे यहां मार्कोनी। कैसे मालूम चला मार्कोनी का ऑप्शन लगेगा, क्योंकि यहां एब्सेंस ऑफ पेरोक्साइड है। हाइड्रोजन ब्रोमाइड का एडिशन करना, ब्रोमो जाएगा उस कार्बन पर जहां नंबर ऑफ हाइड्रोजन लेस है, C H double bond single, कम वाली साइड पे ब्रोमो और ऑपोजिट साइड हो जाएगा जी हाइड्रोजन। ये बन गया आपका टू ब्रोमो प्रोपेन, राइट। अब बच्चों से तो वापस आ गया। अरे हाफ रिएक्शन में जो दिया जाए वैसे ही हम प्रोसीड कर जाएंगे। कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन हो सकता है convert two bromopropane into one bromopropane, two bromo से वन ब्रोमो पर जाना है, फिर यहां पर मार्कोनी नहीं लगेगा, फिर तो ब्रोमो ग्रेटर पे चाहिए, यानी फिर क्या होगा, वो होगा एंटी मार्कोनी। अब एंटी मार्कोनी के बारे में तो पढ़ने की जरूरत है, अभी देखते हैं। तो मैंने जस्ट स्टाइल ऑफ क्वेश्चन में बताया कि इस तरीके से इस पर हाफ रिएक्शन की फॉर्म में क्वेश्चन अराइज होते हैं, राइट। चाहे बात सीबीएसई की हो, चाहे आईसीएसई की हो, चाहे कॉम्पिटेटिव की हो, ये style of question mostly preferable है। आगे हम बात करते हैं एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल की। इसे हम एंटी मार्कोनी एडिशन भी बोलते हैं। इसमें भी करना क्या है, addition of H B R into alkenes but in the presence of peroxide. Peroxide की प्रेजेंस में एल्कीन्स है और उसमें हमें एच बी आर को ऐड करना है। ये है जी एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल। अगर हम वर्डिंग की बात करें तो पहले हमने बोला था halide part, halide part will attack over the carbon with, क्या था पहले, lesser number of hydrogen atom, अब क्या आएगा, with greater number of hydrogen atoms along, along the multiple bonding. बच्चों को ज्यादातर इसकी ना वर्डिंग में कंफ्यूजन रहती है, तो उम्मीद है अभी क्लियर हो गया। In the presence of peroxide, मैंने शॉर्टकट लिख दिया इन परऑक्साइड, तभी तो इसको हम एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल को परऑक्साइड इफेक्ट भी तो बोलते हैं। और इसी का एक और नाम है, that is called Kharasch effect. इसे हम खराश इफेक्ट भी कहते हैं। Kharasch effect, peroxide effect, anti Markovnikov's rule या एंटी मार्कोनी एडिशन या फिर H, addition of H B R into alkene in the presence of peroxide. Peroxide की प्रेजेंस में भी एच बी आर का एडिशन हो सकता है। अब बच्चे बताए सर क्या एच बी आर की जगह एच सी एल या एच आई आ सकता है? तो बिल्कुल पॉसिबल है। जैसे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, now our further example is what, this is your butene. एक तरफ है ब्यूटीन, हमें ऐड करना है क्या, एच बी आर या एच सी एल या एच आई। तो अगर ग्रेटर वाली साइड पे जा रहा है तो कौन सा रूल बताया, डबल बॉन्ड के आसपास ग्रेटर साइड तो एंटी मार्कोनी, लेसर साइड तो मार्कोनी। तो यहां से आ जाएगा C H three C H two C H double bond C H two. Greater वाली साइड पे आ गया ब्रोमो और ऑपोजिट साइड क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन। एक तरफ ब्यूटीन और ब्यूटीन से क्या बनेगा, ब्रोमो ब्यूटेन। हाँ जी क्लियर है, ये तो एक एग्जाम्पल हो गया। अब मामला है इसके मैकेनिज्म का। मैकेनिज्म के नाम पर ही चक्कर आते हैं बच्चों को। बच्चों को लगता है यार ये हो जाए बहुत बड़ी बात है, मैकेनिज्म तो दूर रहा, लेकिन हमें करना चाहिए। मैकेनिज्म भी अच्छे से सीखने की ज़रूरत है, राइट। मैकेनिज्म की एक का, अ, सबसे बड़ा बेनिफिशियल पॉइंट पता क्या है कि जब कॉम्पिटेटिव क्वेश्चन मिलता है ना तो उसमें ट्विस्ट हो जाता है। अब जिसको मैकेनिज्म आता है वो तो क्वेश्चन में मॉडिफिकेशन के साथ आंसर को भी मॉडिफाई कर लेगा, अप्लाई एप्लीकेशन सीख जाएगा ना, अप्लाई करना सीखेगा कि कैसे इसमें चेंजेस करने हैं, उसके सारे आंसर हो जाएंगे। ठीक है, अभी तक definition, another name, simple example, okay जी। अब हम इससे आगे बढ़ते हैं। हमें एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल का मैकेनिज्म सीखना है, जिसमें खास तौर पर बात आएगी किसकी, प्रेजेंस ऑफ परऑक्साइड की। चलिए यहां लिखता हूं मैं मैकेनिज्म ऑफ Anti Markovnikov's rule. सबसे पहले हमेशा की तरह चेन इनिशिएशन स्टेप, उसके बाद chain propagation, then chain termination, यानी पहले शुरुआत कैसे होगी, फिर आगे कैसे बढ़ेंगे और फिर फाइनली टर्मिनेटिंग पॉइंट क्या होगा, टर्मिनेशन, यानी फाइनल स्टेप में प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो मैंने बोला सबसे पहले तो कहानी की शुरुआत होती है किससे, पेरोक्साइड की प्रेजेंस में। पेरोक्साइड है तो कहानी शुरू हुई। इस पर हुआ जी होमोलिसिस, बोले तो होमोलिटिक फ्यूजन, यानी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, दोनों साइड सेम एलिमेंट है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एलिमेंट है, इलेक्ट्रॉन दोनों तरफ जाएँगे, ओ के साथ एच फ्री रेडिकल, फिर ओ के साथ एच फ्री रेडिकल। लो जी, इससे क्या प्रोड्यूस हो गया, इससे आ गया फ्री रेडिकल, यानी इसको हम बोलते हैं ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज। एक बात, फिर ओ के साथ जो एच है फ्री रेडिकल है, ये ओ अप्रोच करेगा किसको, एच को, और फिर मिलेगी रिपल्शन, रिपल्शन मिलते ही आ जाएगा ब्रोमो फ्री रेडिकल। ओ के साथ एच, अंडरस्टूड है ना। देखो एच की बॉन्डिंग ऑब्वियसली ब्रोमो के कंपैरेटिवली तो ओ के साथ ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी ना, क्योंकि ऑक्सीजन is more electronegative, तभी तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। ओ ने किया एच को अप्रोच, मिली रिपल्शन, ऐसा करने से तुम्हारा ब्रोमो फ्री रेडिकल क्रिएट हो गया। This is your first step, chain initiation. Further क्या है, चेन प्रोपगेशन स्टेप, यानी सेकंड स्टेप की ओर हमने बात किया, प्रोपगेट कैसे करेंगे, आगे कैसे प्रोसीड करेंगे। ब्रोमो फ्री रेडिकल है, कोई हमने एक एग्जांपल लिया, like we have what, butene, ये ब्रोमो ने अप्रोच किया, किसको अप्रोच करेगा, एट ग्रेटर साइड। क्यों होता है एट ग्रेटर साइड, जरा सोच के देखो। मार्कोनी ने क्या बोला था, एट लेस, अरे वो तो शॉर्टकट था, कॉन्सेप्ट पर आओ। मार्कोनी ने बोला था halide part will attack over that carbon where the carbocationic centre is more stable. Actual कहानी तो ये है ना, लेस वाली साइड मतलब एक ऐसा कार्बन जहाँ कार्बोकैटायन मोर स्टेबल होगा। अब यहाँ क्या होगा, एंटी मार्कोनी है ना, अगेंस्ट जाना है। अगर मार्कोनी के अकॉर्डिंग मोर स्टेबल कार्बोकैटायनिक सेंटर पर गया तो अब क्या होगा, एंटी मार्कोनी में at less stable part, yes, इसमें मिली रिपल्शन, तो फाइनली तुम्हारा प्रोडक्ट आ रहा है C H three C H two C H double bond C H two, bromo आ रहा है ग्रेटर वाली साइड पर और रिपल्शन मिलते ही फ्री रेडिकल आ गया कार्बन पर। लेकिन क्या ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट है? नहीं, अभी तो प्रोपगेशन स्टेप था ना। अब आएगा final product, that is called chain, chain termination step. Chain termination में C H three C H two C H free radical, then C H two bromo.
फिर से वही कहानी दोहराई जाएगी। ये सी एच वाला फ्री रेडिकल एच को अप्रोच करेगा और मिलेगी रिपल्शन। रिपल्शन मिलते ही यहाँ से प्रोडक्ट आ जाएगा C H three C H two C H two B R. लो जी फाइनल प्रोडक्ट तो बन गया, लेकिन ब्रोमो फ्री रेडिकल आ गया। अब बच्चों के माइंड में एक सवाल कि सर शुरुआत तो हमारी ठीक है ब्रोमो से दिख रही है, लेकिन एक्चुअल में शुरुआत तो ओ एच से हो रही है, यानी टर्मिनेटिंग स्टेप अभी ओवर नहीं हुआ। इसी के हिसाब से अब ये वाटर को अप्रोच करेगा, इससे ब्रोमो ने एच को अप्रोच किया, मिली रिपल्शन। फाइनली ऐसा करने से एच बी आर तो आ गया, लेकिन साथ में ओ के साथ एच फ्री रेडिकल भी आ गया। ओ के साथ फ्री रेडिकल, ओ एच के साथ फ्री रेडिकल, ये फिर से कंबाइंड होकर एच टू ओ टू बनाएगा। बात समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? टर्मिनेटिंग स्टेप बच्चों को लगता है कि इस प्रोडक्ट तक सीमित है, नहीं, इसमें वो सब कंपोनेंट आएंगे जिनसे रिएक्शन की शुरुआत हुई। अरे आफ्टर ऑल पेरोक्साइड है तो कैटलिस्ट ना, तो कैटलिस्ट में खुद में तो केमिकल चेंज नहीं आता, उसने रिएक्शन में हेल्प जरूर की है, उसने चेन इनिशिएट का काम जरूर किया है, कंपोनेंट को फ्री कराया, लेकिन फाइनली खुद से H two O two pack तो होगा। अरे कैटलिस्ट पे तो कोई केमिकल चेंज होता नहीं है, रिएक्शन में हेल्प कर दी, प्रोडक्ट बना दिया, बात खत्म, काम खत्म, आगे बढ़ेंगे, H two O two finally release होगा ही होगा। तो बहुत ही जबरदस्त ये कंपोनेंट है पेरोक्साइड का। जरूरी नहीं इसमें एच टू ओ टू हो, पेरोक्साइड होना चाहिए, ओ से ओ लिंकेज से मतलब है हमें, एच की जगह एन ए भी हो सकता है। ये होगा जी आपका एंटी मार्कोनिकॉफ्स रूल का मैकेनिज्म, राइट। इस पर काफ़ी क्वेश्चन अराइज होते हैं, ऑलवेज होते हैं, थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन करना चाहिए साथ के साथ, फिर भी किसी तरह का कोई स्पेसिफिक डाउट रह जाए, किसी और तरह के कॉन्सेप्ट की या प्रैक्टिस क्वेश्चन की किस, कोई डिमांड आती है तो उसको भी ज़रूर पूरा किया जाएगा, ठीक है। अब जब जिम्मा उठा ही लिया अच्छे से कंप्लीट पढ़ाने का, तो फिर कंप्लीट ही पढ़ाया जाएगा। कुछ और बच्चों के मैसेजेस आ रहे हैं रिवर्ट तौर पर कि सर ठीक है ये सीक्वेंस हम कर रहे हैं, चैप्टर हमें आता नहीं था, अब थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंस आना शुरू हुआ। इसके अलावा एक दो और स्पेसिफिक चैप्टर्स की डिमांड कर रहे हैं कि सर ये चैप्टर वो चैप्टर भी अगर हो जाए तो बढ़िया रहेगा। कोई बात नहीं, इसी सीक्वेंस को हम जारी रखेंगे, कुछ और चैप्टर्स भी आप तक लाएंगे, इसी चेन को प्रोसीड करेंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट बना देंगे हर एक चैप्टर की, लेक्चर 1 2 3 4 करते करते 8-10 लेक्चर जो भी बनेंगे उनको अपने एक प्लेलिस्ट में पैक कर देना, तो हाइड्रोकार्बन्स की तरह आप बाकी चैप्टर प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अभी तक आपको मार्कोनी, एंटी मार्कोनी समझ में आ गया। यानी अगर मैं मोटी मोटी बात करूं तो हमने अब प्रॉपर्टी सीख ली, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एल्कीन सीख लिया कि एल्कीन में हमें एच बी आर को यानी हाइड्रोजन हैलाइड को ऐड तो करना है, लेकिन पेरोक्साइड की प्रेजेंस है या एब्सेंस वो डिपेंड करता है। अब आगे नेक्स्ट है जी ओजोनोलिसिस। ओजोनोलिसिस हम बोलते हैं एडिशन ऑफ ओ थ्री को, एडिशन ऑफ ओजोन। ओजोन का एडिशन ओजोनोलिसिस है। शुरुआत में दिया है C H two double bond C H two यानी इथीन। करना क्या है हमें ओ थ्री ऐड। ओजोनोलिसिस में ओ थ्री ऐड करते हुए दिखाएंगे C H two C H two double bond में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, इलेक्ट्रॉन है 4, तो एक ऑक्सीजन एटम जो ऊपर की तरफ ऐड हुआ इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए, दूसरा ऑक्सीजन एटम, तीसरा ऑक्सीजन एटम, लो जी इस तरीके से इलेक्ट्रॉन ऐड होंगे। क्लियर की बात नहीं? थ्री ऑक्सीजन एटम को ऐड करना है। हमने देखा डबल बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन कितने हैं? फोर। अगर फोर है तो दो इलेक्ट्रॉन तो ऊपर की तरफ शेयर होंगे सिंगल ऑक्सीजन से, और दो ऑक्सीजन नीचे की तरफ ऐड होंगे। डन। हमने ऐड किया ये बॉन्डिंग, ये बॉन्ड, और यहाँ भी एक बॉन्ड बन गया। ये तो था इथीन, जबकि ये क्या बना? इथीन ओजोनाइड। इस इंटरमीडिएट को हम इथीन ओजोनाइड, इथीन को ही इथाइलीन भी लिखा जाता है समटाइम, ध्यान रखना। इथाइलीन ओजोनाइड तो ठीक है, ये इंटरमीडिएट है, हालांकि अनस्टेबल है। अभी स्टेबल कैसे होगा? जब हम इसको जिंक डस्ट की प्रेजेंस में क्या करेंगे? हीट करेंगे। हीट करते जिंक जो कि रिडक्शन करने में हेल्प करता है, क्योंकि एक रिड्यूसिंग एजेंट है। रिडक्शन कैसे करेगा? तीन ऑक्सीजन में से एक ऑक्सीजन को उठाकर, एक ऑक्सीजन जिंक के साथ ZnO बनाकर रिलीज हो गया। इलेक्ट्रॉन लेफ्ट से आया, राइट से आया, लेफ्ट से आया, राइट से आया। C H two single bond O, दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन जब आकर शेयर हुए तो क्या हो जाएगा? डबल बॉन्ड बन जाएगा। इसी तरह कार्बन दोनों तरफ एच, सिंगल बॉन्ड ओ तो ठीक है, लेकिन जब दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन आकर शेयर होने थे ना, तो ये क्या बन गया? डबल बॉन्ड। ये आ गया तुम्हारा मिथ एन अल, मिथनल, जिसका कॉमन नेम फॉर्मल्डिहाइड भी है। ठीक है, ये तो हो गया कंप्लीट कॉन्सेप्ट, बट शॉर्टकट भी तो जरूरी है। जब तुम कोई कॉम्पिटिटिव क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो तो टाइम सेविंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उस कंडीशन में हम क्या करें, तरीका बता रहा हूं। देखो C H three C H double bond C H two, यहां लिखा गया ओजोनोलिसिस। पहले स्टेप पर ओ थ्री और दूसरे स्टेप के साथ जिंक डस्ट मेंशन है, अंडरस्टूड है, हीट करना। ठीक है, करना क्या है, इसका सबसे ईजीएस्ट वे क्या है, C H three C H फिर है C H two, double bond को दो टुकड़ों में बांट दो बस। ये जो डबल बॉन्ड है ना, इसको यूं काट दो। ठीक है, सबसे आसान तरीका, एक ऑक्सीजन लेफ्ट एक ऑक्सीजन राइट, लो जी आंसर आ गया। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, ऐसे ही ना करते सारे क्वेश्चन भाई, दोनों तरीके से आपको प्रिपेयर करना है, कॉन्सेप्ट पे क्लैरिटी होनी चाहिए, जैसा मर्जी क्वेश्चन है उसके रिस्पेक्ट में उसको हम सॉल्व कर देंगे। यहाँ के लिए आंसर बना इथेनल विद मिथेनल, यानी फॉर्मल्डिहाइड के साथ साथ एसीटल्डिहाइड, फॉर्मल्डिहाइड विद एसिटल्डिहाइड, ये इसका फाइनल प्रोडक्ट आ गया C H three C H O और फिर C H two double one O, that is ethanal with methanal, acetaldehyde with formaldehyde करके कहानी समझ में आ गई है। ठीक है, लेकिन अगर इसको प्रॉपर एलेबोरेटेड वे में करें, पहले की तरह पूरा कॉन्सेप्ट अप्लाई करें तो क्या होगा, तब क्या ओजोनोलिसिस का प्रोसीजर सेम तरीके से फॉलो करना पड़ेगा। देखो आज जो इस लेक्चर में कॉन्सेप्ट आ रहे हैं ना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बिना ऑर्गेनिक हाइड्रोकार्बन या पूरी इलेवन ट्वेल्थ से लेकर कॉम्पिटिटिव तक के कॉन्सेप्ट्स की गति नहीं है, बता रहा हूं मैं। ये कॉन्सेप्ट तो तुम्हें करने ही करने हैं। ये लेक्चर आप लोगों के लिए वाकई मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन के अप्रोच आप देख ही लें, फ्यूचर में इन कॉन्सेप्ट्स को, इन लेक्चर को बहुत याद करेंगे। ठीक है, C H three C H then C H two, एक ऑक्सीजन ऊपर की तरफ, ये सेकेंड ऑक्सीजन और ये थर्ड ऑक्सीजन।
ओजोनाइड बना दिया। ये तो था प्रोपाइलीन, बोले तो प्रोपीन, ये आ गया आपका propene ozonide, done. Further zinc dust की प्रेजेंस में हीट करेंगे, यहां से Z N with O, zinc oxide हो गया रिलीज, इलेक्ट्रॉन लेफ्ट और राइट शेयर, इलेक्ट्रॉन राइट और लेफ्ट शेयर, तो प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, C S three C H single bond O था ना, जैसे इलेक्ट्रॉन एक एक राइट और लेफ्ट से शेयर होगा तो क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड। इसी तरह सी एच टू है, सिंगल बॉन्ड ओ है, दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन जैसे ही शेयर होगा तो डबल बॉन्ड, ये हो जाएगा ethanal with methanal, acetaldehyde with formaldehyde करके प्रोडक्ट ऑब्टेन्ड है। किसी भी तरह का अल्कीन आ जाए, हमने बस यही करना है, राइट, कि डबल बॉन्ड को बीच में से ब्रेक डाउन कर देंगे। और जरूरी नहीं कि हर बार एल्डिहाइड ही बने, कभी-कभी कीटोन भी बन सकता है। देखो जी हमने ऐसा कुछ देखा, ठीक है, ये दिया हुआ है two methyl but two ene. अब इसका ओजोनोलिसिस करना है, फाइनली हमें प्रोडक्ट बताना है। जिंक डस्ट की प्रेजेंस में हम इसको हीट कर रहे हैं, तो करना क्या है, डबल बॉन्ड को यूं बीच में से तोड़ दो, तो हमारा आंसर आ जाएगा सी एस थ्री कार्बन, फिर C S three double bond O plus C S three C H double bond O, ये आ जाएगा ethanal with methanal, acetaldehyde with, ये क्या बना, ये बन गया आपका प्रोपेनॉन, कीटोन आ गया ना अब तो, इथेनल नहीं, this is called propanone, common name है एसीटोन, एसीटोन विद इथेनल, इसका प्रोडक्ट आ गया। हाँ, इस क्वेश्चन में सबसे खास बात पता क्या है, जरूरी नहीं हर बारी रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ जाना, समटाइम्स ये भी होता है, मतलब इनफैक्ट यही होता है। अगर हम एनसीईआरटी की बात करें जो कि सबसे बड़ा बेस है किसी भी <clears throat> बुक की हम बात करें, वो एक तरफ और एनसीईआरटी एक तरफ, ठीक है, तो उस पर भी ऐसे क्वेश्चन अराइज होते हैं। जैसे मैं कहा जा रहा है राइट डाउन, मैं थोड़ा जनरल क्वेश्चन बता रहा हूं, write down the IUPAC nomenclature of compound A whose ozonolysis gives what? Acetaldehyde and acetone. Acetaldehyde with acetone. अब बच्चे कह रहे हैं यार तो दिख रहा है हमें एसिटल्डिहाइड और एसीटोन तो दिया हुआ है, लेकिन इसके क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे ये मैटर करेगा। इसमें कोई लंबी चौड़ी रिएक्शन नहीं है, डोंट वरी, बहुत ही सिंप्लीफाइड फॉर्म में हमें इसको करना है। क्या क्या दिया हुआ प्रोडक्ट वो ऑब्जर्व करो। सबसे पहले हमें कहा जा रहा है आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर बता दो कंपाउंड ए का, एक ऐसा कंपाउंड ए जिसके प्रोडक्ट क्या क्या है, जिसके ओजोनोलिसिस के प्रोडक्ट, इनको बोला, बोला जा रहा है ना यहां से क्या, ozonolysis products are acetaldehyde with acetone, ठीक है। एसिटल्डिहाइड क्या है? C H three C H O, right, this is called acetaldehyde. Plus में क्या है? एसीटोन, एसीटोन है C H three C O C H three, ये है एसिटल्डिहाइड, ये है एसीटोन। तुमने करना क्या है बच्चों, जहां हमने पहले सीखा था डबल बॉन्ड को बीच में से ब्रेक किया, एक एक ऑक्सीजन राइट लेफ्ट सेट किया, उन्हीं को वापस हटाओ, कंबाइन कर दो, बस। तुमने क्या करना है, जो डबल बॉन्ड ओ है इनको यूं ज्वाइंट कर देंगे, बात खत्म। वन टू थ्री फोर, ये आ गया two methyl but two ene, two methyl but two ene, ये हमारा आईपीएसी नॉमेनक्लेचर आ गया कंपाउंड ए का, जिसके ओजोनोलिसिस करने के बाद प्रोडक्ट्स आ रहे थे एसिटल्डिहाइड और एसीटोन। ऐसा कुछ भी केस आ जाए, हमने बस कार्बोनिल पार्ट, क्या होता है कार्बोनिल पार्ट, एल्डिहाइड और कीटोन में जो सीओ सीओ वाला पार्ट है ना, उनको आमने सामने लिखना है और यूं कनेक्ट कर देना, तो हमारे जो है आंसर आ जाएगा, कंपाउंड ए क्लियर हो जाएगा और उसका आईपीएसी नेम पूछे या कॉमन नेम पूछे, उसी हिसाब से हम इसको सॉल्व कर देंगे। हाँ जी, तो ज़रा अपना फीडबैक ज़रूर देंगे। उम्मीद करते हैं लेक्चर आप लोगों को प्रॉफिटेबल लगेगा। इस तरह के कॉन्सेप्ट्स में लाइक पेरोक्साइड इफेक्ट या ओजोनोलिसिस जैसे कॉन्सेप्ट्स में बच्चों को मोस्टली डाउट रहता है। केमिकल प्रॉपर्टीज में हम आगे भी प्रोसीड करेंगे। क्या यहाँ तक की कहानी सभी बच्चों को समझ में आ चुकी है? अपना फीडबैक कमेंट ऑप्शन के थ्रू जरूर देंगे। बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो आज इस वीडियो लेक्चर से हमसे कनेक्ट हुए होंगे, जिनके लिए हो सकता है पहला लेक्चर हो, तो उनको थोड़ी डिफिकल्टी लग सकती है कि यार कुछ प्रीवियस कॉन्सेप्ट भी तो लिंक हो रहे हैं। तो उन बच्चों से ये रिक्वेस्ट कि उनको ना प्रीवियस लेक्चर देखने चाहिए। यदि आप चाहते हैं आपके आ, मतलब कॉन्सेप्ट से एकदम स्ट्रांग हो जाए, आप चाहते हैं कि hydrocarbon जैसा चैप्टर आपका आपकी पकड़ में हो, राइट, तो आपको लेक्चर 1 2 3 4 5 पूरी सीक्वेंस फॉलो करनी है। ये मैं पहले दिन से कंडीशन दे रहा हूं कि अगर आपको स्ट्रॉन्ग कमांड चाहिए तो सीक्वेंस बनाओ, ठीक है, एक के बाद एक चीज़ों को पढ़ो, बीच में से उड़ान भरने से बात नहीं बनती है, ठीक है ना। तो केमिकल प्रॉपर्टीज में एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको बताना चाह रहा था, that is called cyclic polymerization. ये इसका फोर्थ कॉन्सेप्ट है, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन। क्या होता है ये साइक्लिक पॉलीमराइजेशन? देखो पॉलीमराइजेशन वर्ड जब भी आ जाए समझ जाओ हमने क्या करना है, स्मॉल चेन से लॉन्ग चेन, छोटे छोटे मॉलिक्यूल से लंबी चेन बनाने, that is called polymerization. Cyclic मतलब ओपन चेन से क्लोज चेन। तो हमने कुछ ऐसे लिखना है, सी एच टू, देखो इसकी बजाय पहली डॉट्स डाल दो, 1 2 3 4 5 और ये 6, है ना, C H two double bond C H two, फिर है C H two double bond C H two. मैंने इन डॉट्स पर सब तरफ C H two C H two लिख दिया। हमने देखा मोर देन वन कंपाउंड यहां यूज हो रहे हैं। इथीन तो है बट इथीन कितना है, 1 2 3, 3 टाइम्स है, मोर देन वन टाइम है, this is called polymerization. ये भी तो इसकी एक केमिकल प्रॉपर्टी ही बनेगी।
इसी को तो बोला हमने साइकिलाइजेशन या साइक्लिक पॉलीमराइजेशन। ये कॉन्सेप्ट हो गया जिसमें होगा क्या, C H two double bond हो गया सिंगल, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो गया है तो यहाँ बॉन्डिंग हो गई, फिर double bond single, C H two फिर सिंगल, इसी तरह हर बारी डबल बॉन्ड क्या होता जाएगा सिंगल, तो यहाँ से बन जाएगा क्या, साइक्लोहेक्सेन नाम का compound, right. This is called cyclic polymerization. बस बिल्कुल हम एंडिंग की तरफ आते जा रहे हैं, होपफुली चीजें समझ में आ रही है। इस तरीके से हमने देखा साइक्लिक पॉलीमराइजेशन का कॉन्सेप्ट अप्लाई करके हीट की प्रेजेंस है, जिसमें हमने इथीन से क्लोज चेन बना ली, ओपन चेन से, ओपन चेन से क्लोज चेन क्लियर कर ली, इथीन से एल्कीन से साइक्लोहेक्सेन प्रोड्यूस हो गया, ठीक है जी। तो यहाँ अगर आपकी अल्कीन्स की केमिकल प्रॉपर्टीज भी डन हो जाती है, लेक्चर 5 तक देखो हमने अब तक alkanes, alkenes, previously isomerization, rotational isomers, whatever, इन सब पर बात कर ली है। कोई भी ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने वो टॉपिक नहीं पढ़े उनको ये टॉपिक जरूर पढ़ने चाहिए, सभी लेक्चर्स को देखना है, पूरी सीक्वेंस को फॉलो करना है। हमारे इसी चैनल पर आपको बहुत ही एंटरटेनिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग डिफरेंट वीडियोस मिल रही है, अलग-अलग कॉन्सेप्ट से related study oriented knowledgeful videos आप देख सकते हैं, राइट। डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आपको प्रीवियस लेक्चर्स के लिंक जरूर मिलेंगे। जिन्होंने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि और भी कई कुछ ऐसे चैप्टर्स आपको कराए जाएंगे जिनमें ज़्यादातर बच्चों को कॉन्फिडेंस नहीं होता। बच्चे तो छोड़ो, टीचर्स को भी कॉन्फिडेंस नहीं होता, बट हम पूरी मेहनत करेंगे और आपके लिए उन वीडियोस पर भी बहुत ही ज़बरदस्त एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के साथ कंटेंट लेकर आएंगे, ठीक है जी। Thank you so much, thanks for liking, sharing our videos, thanks a lot.